लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था फ्रेंड, अगर आप Fino Payment Bank का बीसी एजेंट बनना चाहते हैं तो कैसे बन सकते हैं। उस वीडियो में मैंने आपके लिए एक ऑफर भी लेके आया था कि अगर माइक्रो एटीएम के साथ आप Fino की आईडी लेना चाहते हैं तो Fino की आईडी आप फ्री में ले सकते हैं। उसी वीडियो में मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे फ्रेंड कि फिनो पेमेंट में कौन कौन से अकाउंट होते हैं, कितने प्रकार के आप saving account ओपन कर सकते हैं Fino Payment Bank में और कितने प्रकार के करंट अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं, इसमें डिटेल में जानकारी दीजिए। सो गाइस, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको फिनो पेमेंट में कितने प्रकार के अकाउंट होते हैं और उन अकाउंट में क्या-क्या features मिलता है, कितने माइनर अकाउंट हैं, कौन जीरो बैलेंस saving account है और कितने आपको बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत पड़ती है और जो दो यहाँ से करंट अकाउंट दिए गए उन करंट अकाउंट के क्या क्या features हैं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूँ। सो गाइस, अगर आप फिनो पेमेंट के एक बीसी एजेंट हैं या फिर अपना saving account ओपन करवाना चाहते हैं फिनो पेमेंट में, तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड कौन से अकाउंट में क्या बेनिफिट मिलता है, आपको कौन से अकाउंट में यहाँ से डेबिट कार्ड दिया जाता है और कितना लिमिट मिलती है, उन डेबिट कार्ड से आप कितना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। साथ ही साथ फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा मोबाइल Banking और नेट Banking कैसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं Fino Payment Bank के कौन से अकाउंट में क्या-क्या features मिलता है। इसे जानने के लिए फिर हम लोग Fino Payment Bank dot com की ऑफिशियल साइट में आ गए हैं। मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि फिनो पेमेंट में कितने प्रकार के अकाउंट होते हैं, कौन सा saving account होता है, कौन सा करंट अकाउंट होता है, zero balance account है कि नहीं है, माइनर अकाउंट हम कैसे ओपन कर सकते हैं और कौन से अकाउंट को ओपन करने में कितना चार्ज देना पड़ता है, फिनो पेमेंट में कौन कौन से अकाउंट में डेबिट कार्ड मिलता है, करंट अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं। इसमें आज के ये वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। फ्रेंड, अगर आप में से इन सभी सवालों में से कोई सा भी सवाल है तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। Fino Payment Bank saving account की फैसिलिटी जो मिलती है फिर उससे लेकर आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ से फ्रेंड आएंगे पर्सनल में, देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जाता है saving account and current account. जैसे आप यहाँ से saving account में क्लिक करेंगे, देख सकते हैं Bhavishya Savings Account है, Suvidha Savings Account है, शुभ सेविंग अकाउंट है, प्रथम है, सरल है, यहाँ से अर्नब सेविंग अकाउंट है और Jan Savings Account है। इतने प्रकार के आप अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Jan Savings Account के बारे में, क्योंकि जब जब आप एक नए बीसी एजेंट बनते हैं तो यहाँ सिर्फ आपको एक ही अकाउंट ओपन करने का ऑप्शन मिलता है, Jan Savings Account. तो हम सिंपली Jan Savings Account वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। जैसे फ्रेंड Jan Savings Account वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा, जहां से देख सकते हैं बताया गया की features, यानी इसके क्या की features हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें फिर मंथली एवरेज बैलेंस की नील, यानी एक जीरो बैलेंस saving account है। इंटरेस्ट रेट बात करें फिर अप टू टू लाख रुपए तक का दो दशमलव सात पाँच परसेंट का आप इंटरेस्ट रेट प्राप्त कर सकते हैं। स्वीप अकाउंट फैसिलिटी है विथ पार्टनर बैंक बैलेंस आप इसमें एक लाख रुपए तक रख सकते हो। ओवरऑल आधार सेटिंग की फैसिलिटी मिल जाती है, जिनमें एलपीजी से इस तरीके से जितने भी डीबीटी रहते हैं आप प्राप्त कर सकते हैं। फ्री लिमिट आपको एपीएस ट्रांजैक्शन फोर मंथ मिल जाता है, जिनमें आप चार विड्रॉल कर सकते हैं, टू बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं। No fees limit and mini है से अगर कोई फीस की यहाँ लिमिट नहीं रहती है, और मिनी स्टेटमेंट भी आप आसानी से निकलवा सकते हैं। फर्दर देन अगर आप करते हैं तो दस रुपये पर ट्रांजैक्शन आपको इसमें देना पड़ता है। इसके बाद अगर बात करें फिर यहाँ से देख सकते हैं कैश डिपॉजिट लिमिट की अप टू फाइव थाउजेंड रुपये से फिफ्टी थाउजेंड रुपये तक का आप कर सकते हैं। फर्दर देन अगर आप इससे ज़्यादा करते हैं तो जीरो दशमलव जीरो फाइव परसेंट ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपको चार्ज देना पड़ता है, जिनमें मिनिमम आपको पाँच रुपये का चार्ज पे करना पड़ता है। इस तरीके से जैसे कि मैंने आपको बताया, चार यहाँ से फ्री कैश विड्रॉल कर सकते हैं। इसमें भी आपको जीरो दशमलव फाइव परसेंट का ट्रांजेक्शन अमाउंट से चार्ज देना पड़ेगा। इसमें अलर्ट चार्ज आपको फ्री दिया गया है। मोबाइल Banking का एक्सेस आपको देखने को मिल जाता है। इसमें बात करें तो एनुअल सब्सक्रिप्शन चार्ज आपको account में दो सौ उनचास रुपये रहता है इंक्लूड जीएसटी के साथ। सेकेंड है फ्रेंड हमारा यहाँ से शुभ सेविंग account. अगर हम बात करें शुभ सेविंग account में क्या क्या features मिलते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये भी एक जीरो बैलेंस सेविंग account है। इसमें फ्रेंड आप यहाँ से अर्न जीरो दशमलव यहाँ सॉरी छः दशमलव टू फाइव परसेंट का पर ईयरली यहाँ से आप यहाँ से कमीशन अर्न कर सकते हैं, जो भी आपका इंटरेस्ट रेट रहता है। इसके बाद ये भी स्वेप account है पार्टनर के साथ, इसमें आपको फ्री रुपए का प्लेटिनम या फिर क्लासिक डेबिट कार्ड दिया जाता है। इसके साथ ही accidental insurance, permanent disability up to यहाँ पर टू लाख रुपए तक का विथ रुपए प्लेटिनम डेबिट कार्ड की आपको लिमिट मिल जाती है। आधार सेटिंग की सभी यहाँ से सेटिंग की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके बाद यहाँ से मोबाइल Banking प्राप्त कर सकते हैं, up to five transaction free a month, यानी पाँच ट्रांजेक्शन आप एटीएम से फ्री में कर सकते हैं। कैश डिपॉजिट लिमिट पचास हज़ार रुपये तक आपको मिलती है। Free cash withdrawal Fino bank में जाके आप कर सकते हैं। फ्री आपको इसमें अलर्ट चार्ज की सर्विस देखने को मिल जाती है। अगर इसके सब्सक्रिप्शन चार्ज की बात करें तो चार सौ निन्यानवे रुपये इसका सब्सक्रिप्शन चार्ज है जीएसटी को मिलाकर। अब इसके बाद हम बात करते हैं इसे Pratham Savings Account के बारे में कि फ्रेंड आपको Pratham Savings Account में क्या क्या की बेनिफिट देखने को मिलता है। सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो इंडिया का रहने वाला यानी इंडिया रेजिडेंस आदमी होना चाहिए और 18 साल से ऊपर एज होनी चाहिए। ये फ्रेंड इसका आप इंस्टेंट account ओपन कर सकते हैं, इंस्टेंट डेबिट कार्ड आप इसमें एक्टिवेट करवा सकते हैं। इसमें फ्रेंड आपको मंथली एवरेज बैलेंस एक हज़ार रुपये रिक्वायरमेंट है, एक जीरो बैलेंस सेविंग account नहीं है, जैसा कि आप यहाँ से देख सकते हैं। आधार सेटिंग की फैसिलिटी मिल जाती है। स्विप देकर यहाँ से earn up to interest rate six दशमलव टू फाइव परसेंट का अर्न कर सकते हैं। यह देख सकते हैं बताएगा on a daily end of the day balance, यानी आपको यहाँ से बैलेंस रिक्वायरमेंट है जैसा कि मैंने आपको बताया है। इसमें फ्रेंड अगर बात करें तो यहाँ से देख सकते हैं क्लासिक का या फिर प्लेटिनम का डेबिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड अगर हम यहाँ से बात करें और देख सकते हैं दो दशमलव एक लाख रुपए तक इनके डेथ या परमानेंट जो भी आपको डिसेबिलिटी मिल जाती है इंश्योरेंस की। एक्सेस एटीएम इंडिया में कहीं भी आप कर सकते हैं। चार आपको फ्री ट्रांजेक्शन देखने को मिल जाता है। फ्री मंथली ईमेल स्टेटमेंट प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ से एसएमएस अलर्ट चार्ज भी आपको फ्री में देखने को मिल जाता है। इसके बाद फिर फोर्थ नंबर पे सरल account, जो कि सरल एक सैलरी account है। अगर इस account के बारे में बात करें तो यहाँ से देख सकते हैं बताया गया इसमें नोट की ये ओपन सैलरी account, ये एक सैलरी account ओपन है, इसलिए बताया corresponding the registered Fino payment bank for salary यहाँ से रिलेशनशिप, यानी आपको सैलरी account ओपन कराना तो आप ये account ओपन करा सकते हैं। इस account को भी आप इंस्टेंट ओपन कर सकते हैं। सिंप्लीफाई प्रोसेस क्रेडिट सैलरी है, इंस्टेंट डेबिट कार्ड एक्टिवेट कर सकते हैं। या फिर एक जीरो बैलेंस सेविंग account है। स्वेप account की फैसिलिटी मिल जाती है जिनमें अप टू सिक्स दशमलव टू फाइव परसेंट तक का कमीशन यहाँ से फिर आपको इंटरेस्ट रेट मिल जाता है।
आधार सेटिंग यानी डीबीटी का बेनिफिट आप यहाँ से ले सकते हैं। गेट बेसिक यहाँ से जो आपको बेसिक क्लासिक यहाँ से जो क्लासिक प्लेटिनम डेबिट कार्ड दिया जाता है और या फिर प्लेटिनम रुपये का आप यहाँ से डेबिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड आप यहाँ से मंथली फ्री स्टेटमेंट प्राप्त कर सकते हैं, एसएमएस अलर्ट की एक्टिविटी आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा हम यहाँ से बात करें फ्रेंड आरंभ सेविंग अकाउंट, एक Fino में आरंभ सेविंग अकाउंट भी है। इसके क्या बेनिफिट हैं तो यह सकते हैं अट्रैक्टिव जो भी यहाँ सब्सक्रिप्शन फीस रहता है जस्ट निन्यानवे रुपये पर एनुअल आप इसे प्राप्त देखना पड़ेगा। नो minimum balance रिक्वायरमेंट है, एनी फिर एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है। यहाँ से ईयर्न अटैचमेंट इंटरेस्ट छः दशमलव दो पाँच परसेंट तक का आप इंटरेस्ट ऐड कर सकते हैं। मोबाइल बैंकिंग की सर्विस मिल जाती है, फ्री एसएमएस अलर्ट मिल जाता है। इंटीरियर फंडिंग हंड्रेड रुपये अकाउंट एक्टिवेशन आपको देना पड़ता है, यानी अगर आप अकाउंट को एक्टिवेट कराए तो आपको हंड्रेड रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। Overall daily withdrawal limit up to यहाँ से आपको टू लाख रुपए तक मिल जाती है। फ्री स्टेटमेंट ईमेल में प्राप्त कर सकते हैं। डीबीटी की भी आपको सर्विस देखने को मिल जाती है। इसके नंबर बाद हमारा नेक्स्ट है सेविंग अकाउंट है फ्रेंड Bhavishya Savings Account. अगर हम Bhavishya Savings Account की बात करें फ्रेंड तो यहाँ से देख सकते हैं एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है। आधार सेटिंग की फैसिलिटी मिल जाती है, मोबाइल बैंकिंग एक्सेस मिल जाती है, एटीएम कार्ड से आप पाँच यहाँ से एटीएम विड्रॉल कर सकते हैं फ्री में। कैश डिपॉजिट या पचास हज़ार की लिमिट मिल जाती है। कैश आप ब्रांच में जाके यहाँ से फिर निकाल सकते हैं, फ्री एसएमएस अलर्ट की सर्विस मिल जाती है। इसके बाद हम बात करें इसे Suvidha Savings Account की, तो यहाँ से देख सकते हैं Suvidha Savings Account में क्या क्या बेनिफिट हैं। तो जिनमें देख सकते हैं यह नया requirement zero balance saving account है। इसका नेटवर्क चौवन ब्रांच एक सौ तिरालीस कस्टमर में है, सुविधा पॉइंट में आउटलेट में। यहाँ से नाइन्टी फोर परसेंट इंडिया जो है इसी अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं। फ्री ईमेल स्टेटमेंट प्राप्त कर सकते हैं, फ्री एसएमएस अलर्ट की सर्विस दी जाती है। तो ये फ्रेंड सभी जो इतने मैंने सेविंग अकाउंट आपको बताया, यहाँ से देख सकते हैं कि छः सात सेविंग अकाउंट है Fino में। इसके बाद अगर हम बात करें फिर यहाँ से देख सकते हैं करंट अकाउंट के करंट अकाउंट कितने प्रकार के हैं, तो आप यहाँ से फ्रेंड दो प्रकार करंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। पहला है प्रगति करंट अकाउंट, दूसरा है संपन्न करंट अकाउंट। अगर हम प्रगति करंट अकाउंट की बात करें इसमें क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं, तो यहाँ से देख सकते हैं इंस्टेंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, इंस्टेंट डेबिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं, स्पेशल डोर स्टेप बैंकिंग की फैसिलिटी आपको मिल जाती है, low requirement monthly average balance यानी दो हज़ार रुपये आपको बैलेंस मेंटेन करके रखने पड़ते हैं। इसमें फ्री कैश डिपॉजिट की लिमिट अप टू पाँच लाख रुपए तक का मिल जाता है। अनलिमिटेड कैश विड्रॉल कर सकते हैं Fino ब्रांच में जाके। स्वैप यहाँ से फैसिलिटी आपको मिल जाती है दो लाख रुपए तक की। यहाँ से रुपए का जो कि क्लासिक यहाँ से देख सकते हैं रुपए का प्लेटिनम डेबिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसके नीचे आएंगे तो फ्री स्टेटमेंट इसमें भी प्राप्त कर सकते हैं ईमेल में, और इसमें सेलेक्ट की फैसिलिटी भी आपको ऐसे फ्री में देखने को मिल जाती है। सेकेंड है फ्रेंड संपन्न करंट अकाउंट। संपन्न करंट अकाउंट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके इसके की बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको जीरो बैलेंस से मंथली एवरेज बैलेंस करना पड़ेगा, नहीं एक जीरो बैलेंस करंट अकाउंट है। इसके बाद बात करें फ्रेंड इसमें रिसीव पेमेंट यूज देख सकते हैं, Fino का Q R code UPI zero cost में आप परचेज ले सकते हैं। Fino कैश डिपॉजिट यहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड पाँच लाख मिल जाती है, पच्चीस पर मंथ आप टैक्स देना पड़ेगा इसमें। यहाँ से देख सकते हैं कैश विड्रॉल कर सकते हैं Fino ब्रांच में जाके, इसमें सिलेक्ट मिल जाता है, प्लेटिनम डेबिट कार्ड दिया जाता है रुपए का। इसके बाद एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, ये सारी चीज़ें आपको प्लेटिनम जो भी रुपए डेबिट कार्ड दिया जाता है उसमें रहता है। मोबाइल बैंकिंग है, एनुअल सब्सक्रिप्शन आपको देना मिल जाता है, इसमें आपको इंस्टेंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, इंस्टेंट डेबिट कार्ड को भी प्राप्त कर सकते हैं।
तो इतने प्रकार के फ्रेंड आप यहाँ से Fino में जिनमें माइनर saving account भी है, zero balance saving account भी है, saving account है और करंट account है, ये सभी account हैं जिनमें आप देख सकते हैं मैंने एक एक के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दिया हुआ हूँ। I hope guys अब आपको Fino के saving account को लेकर सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर ये video आपको काफ़ी पसंद आया तो video को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स साथ शेयर करें। इसके अलावा आपको मैंने कोई भी डाउट रह गया हो तो आप हमें इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप हमें चाहे तो सीधा इंस्टाग्राम में जाके फॉलो करें। Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम दोनों का लिंक दे दिया हूँ, जाके फॉलो करें। मन में कोई भी सवाल तो आप हमसे वहाँ पर पूछ सकते हैं। हमारे चैनल पर अगर नए हैं, इसी तरीके से Fino से रिलेटेड नए नए अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक ऑल पे क्लिक करें। अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा इस चैनल पर डेली नॉलेज video upload जिसका आपको पहुंच जाएगा। इससे आपके लिए मैं इंटरेस्टिंग video जल्द में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।